Hello what's up guys, my name is Vinod Bahadur Thapa और आज हम इस वीडियो में देखेंगे how to update table data with PHP and MySQL in Hindi. तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले गाइस आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करना चाहूंगा on backend development tutorial number 56। जी हाँ गाइस, हम देख रहे हैं PHP MySQL tutorial number 56। And अगर अभी तक आपने बाकी के प्रीवियसली वीडियोस को नहीं देखे सो डोंट वरी गाइस, मैंने ऑलरेडी उनका प्लेलिस्ट क्रिएट करके रख चुका है। आपको जब भी फ्री टाइम मिले जरूर देखिएगा, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में आपको प्रोवाइड करा दूंगा। एंड इसी सीरीज के अंदर मैंने एक और मिनी सीरीज ऐड किया है, that is PHP MySQLi CRUD tutorial in Hindi. And believe me guys, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि कोई भी अगर आप बैक एंड लैंग्वेज यूज करते हो राइट, तो उसमें आपको CRUD operation आना ही चाहिए, ठीक है। तो ये मैंने ऑलरेडी यहाँ पे वीडियो अपलोड करके रखा हुआ गाइस, इसका भी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में आपको प्रोवाइड करा दूंगा, जरूर देख लीजिएगा। तो देखिए अभी तक हमने क्या क्या देखा। सबसे पहले हमने देखा how to create database and tables in PHP MySQL। Then हमने देखा एक बार Database एंड Tables क्रिएट हो जाता है तो उसको हम कैसे कनेक्ट कर सकते हैं by using PHP and MySQL। And once जब कनेक्ट हो गया तो आप यूजर जो भी फिल कर रहा है, यूजर जो भी इस registration form में फिल कर रहा है, जो कि हमारा वेब डेवलपर का पोस्ट है, तो जब भी वो फिल करके रजिस्टर पे क्लिक करता है उसको हम किस तरीके से अपने Database पे इंसर्ट कर सकते हैं, जो कि ये है हमारा Database, वो हमने देखा थर्ड वीडियो में। एंड then फोर्थ वीडियो में हमने ये देखा कि जब इंसर्ट हो गया तो उसके बाद गाइस अब उसको हमें कहीं पे तो डिस्प्ले करवाना पड़ेगा ताकि हमें ये तो पता चले कि किस किस कैंडिडेट ने registration form को फिल किया हुआ है। तो उसके लिए हमने देखा कि किस तरीके से हम सिलेक्ट एंड डिस्प्ले क्वेरी का यूज कर सकते हैं Database के थ्रू हमें अपने डेटा को फेच करने के लिए यूजिंग PHP and MySQL। तो अगर हम चेक फॉर्म पे क्लिक करते तो गाइस कनेक्शन सक्सेसफुल और हमें वो डेटा मिल जाता है जो हमने इंसर्ट कराया था, ठीक है। तो गाइस आज हम इस वीडियो में ये देखेंगे, लेट से ठीक है सब कुछ सही है, लेकिन हमें लगा नहीं भाई कुछ ना कुछ अपडेट है। जैसे यहाँ पे अगर हम देखते हैं, जैसे ये फोर्थ है, आईडी नंबर फोर्थ, यहाँ पे अगर आप नाम देखोगे that is your Ram and Sita, and mobile number आप देखोगे तो गाइस वो भी कोई मोबाइल नंबर नहीं, तो हमें ये लग रहा है कि यार ये तो फेक है शायद। तो अगर मुझे इसको करना हो अपडेट तो मैं कैसे करूं, तो वो आज हम इस वीडियो में देखेंगे। तो गाइस ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, तो इसको लास्ट तक जरूर देखिएगा। एंड अभी तक अगर आपने मेरे चैनल थापा टेक्निकल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कीजिएगा। ऑलराइट, तो देखिए सबसे पहले मुझे ये दिखाना है कि इस पे मैं वो ऑप्शन कैसे लेके आऊं कि जैसे ही मैं इस पे करूं हुबर तो मुझे वो अपडेट करके टूल टिप दिखाई दे। उसके लिए बहुत सिंपल है गाइस, आपको बूटस्ट्रैप 4 पे जाना है, ठीक है, सिंपली। एंड ऑलरेडी एक क्लास है that is called your tool tip. तो अगर ये देखिए यहाँ पे टूल टिप करके दिखाई दे रहा है, बहुत सिंपल है ये। यहाँ पे गाइस आपको <laughs> कुछ नहीं करना, सिंपली आपको इसको करना है कॉपी। यहाँ पे आप देख सकते हो, इसको करो आप कॉपी सिंपली इस तरीके से, ठीक है। आ, एक सेकेंड, यहाँ पे मेरे को डायरेक्शन भी, हाँ ये ये वाला इसको मैं करता हूँ कॉपी। अब आपको क्या करना है, इसको किया कॉपी और हमारा जो इससे प्रीवियसली कोड था, ठीक है, जहां पे आपने देखा सिलेक्ट के टाइम पे, ये देखिए हमारा और मैं आपको अगर दिखाऊं तो ये देखिए एडिट, ये हमारा अपडेट है। तो बेसिकली ये वाला जो मेरा पेज है यहाँ पे मुझे उसको इस तरीके से कर देना है पेस्ट। ऑलराइट, परफेक्ट। अभी ये जो मेरा क्लोज हो रहा है ना एंकर टैग, उसको मैं हटाता हूँ और आई के बाद उसको मैं यहाँ पे क्लोज कर देता हूँ। बेसिकली एंकर टैग के अंदर मैं ये अपने आ, जो मेरा ये आइकन है उसको रखना चाहता हूँ। मेरा ये जो आइकन है गाइस उसको मैं रखना चाहता हूँ ताकि उस पर जब मैं क्लिक करूँ तो वो हमें दिखाई दे। तो अभी मैं फिलहाल के लिए हुबर हटा हाँ, हटा देता हूँ एंड सिंपली ये जो हुर्रे लिखा है इसके बदले I will write यहाँ पे सिंपली इस तरीके से अपडेट, ये हटा देता हूँ इस तरीके से, कंट्रोल एस सेव करता हूँ, ठीक है। अभी अगर सिर्फ मैं यहाँ जाके इसको करता हूँ रिफ्रेश एंड हुबर, तो आप देखोगे गाइस आपको अपडेट दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो उसको और हम बेटर कैसे कर सकते हैं उसके लिए गाइस मैं आपको बताना चाहूंगा, that is we have one more option जो कि है जे क्वेरी का सिंपली, ठीक है। इस तरीके से इसको मैं करता हूं कॉपी, उसी पे जाता हूं सबसे लास्ट में जहां पे बॉडी क्लोज हो रहा है वहां पे आप लिख दीजिए, एक सेकंड लिखने की भी जरूरत नहीं, ऑलरेडी <laughs> मैंने स्क्रिप्ट टैग के साथ ही उसको कॉपी किया था। तो बेसिकली ये क्या करता है, आपका डायरेक्शन के लिए हेल्प करता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने जो डेटा प्लेसमेंट दे रखा है वो टॉप दे रखा है, ठीक है। लेकिन उसके बावजूद अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ तो आप देखोगे गाइस वो आपको नीचे ही दिखाई दे रहा है। लेकिन जब अगर मैं करूंगा रिफ्रेश एंड बूम, अब आपको वो प्रॉपरली टॉप पे दिखाई दे रहा है, अपडेट अपडेट अपडेट। तो मुझे वो टॉप पे नहीं चाहिए, मुझे वो चाहिए बेसिकली बॉटम पे। तो टॉप के बदले मैं लिख देता हूँ बॉटम, कंट्रोल एस सेव करता हूं एंड I really hope अब आपको पता चल चुका है कि आप डिलीट के लिए भी सेम किस तरीके से कर सकते हो। देखिए अपडेट लेकिन ये परफेक्ट है, इतना हो चुका है। अब मैं ये चाहता हूं कि जब भी कोई इस पर क्लिक करे ना तो वापस से मेरा एक सेकेंड ये वाला जो फॉर्म है ये वाला फॉर्म वापस से ओपन हो जाए, ठीक है। और साथ ही साथ जो भी उस डेटा में लिखा हुआ है, जो भी इस फील्ड में लिखा हुआ है वो मुझे यहाँ पे ऑटोमेटिक प्री फील्ड चाहिए। तो वो मैं कैसे कर सकता हूँ वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए और ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सपोज मैं इस पे करूँ क्लिक तो वो पेज ओपन होना चाहिए, ठीक है। इस पे जब मैं करूँ क्लिक तो वो पेज ओपन होना चाहिए and already I have anchor tag. तो यहाँ पे ये जो H रैप है यहाँ पे गाइस मैं क्या कर देता हूँ, थोड़ा सा जूम कर देता हूँ पहले तो आप लोगों के लिए, ठीक है। यहाँ पे सिंपली मैं लिख देता हूँ update updates dot P H P, control S save करता हूँ, ठीक है। यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ पे मेरा ये जो यूट्यूब crud operation जिस पे हम काम कर रहे हैं यहाँ पे वो पेज क्रिएट कर लेता हूँ updates dot P H P. Alright, तो पेज बन के रेडी है गाइस। आपको क्या करना है, खाली PHP इस तरीके से लिख दीजिए और क्लोज कर दीजिए, ठीक है। <laughs> और वो मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि गाइस अगर मैं PHP नहीं लिख के डायरेक्ट HTML करूँ तो इसका फिर वो कलर आता नहीं है, ठीक है। तो अभी मुझे क्या करना है, अपडेट पे तो मुझे वापस से यही पेज दिखाना है जो कि मेरा इंडेक्स का पेज है, राइट। तो मैं इंडेक्स के पेज पे जाऊंगा, इसको मैं कंप्लीटली कॉपी करके अब इसको मैं अगर हटा भी दूं तो कोई प्रॉब्लम नहीं, इस तरीके से मैं कर दूंगा पेस्ट। अब इसको चाहे तो मैं इस तरीके से हटा दूं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कंट्रोल एस सेव करता हूं, यहाँ पे आप इस, ठीक है, कर tutorial रहने दीजिए, कंट्रोल एस सेव, ठीक है। अभी देखिए क्या होता है, इसको मैं करता हूँ रिफ्रेश ऑलराइट, यहाँ पे इसको मैं कर देता हूँ रिफ्रेश, ठीक है, परफेक्ट। अब देखो क्या होता है, अब अगर इस पे मैं करूँ क्लिक, ये थर्ड वाले पे, एंड बूम गाइस, आप देख सकते हो कनेक्शन सक्सेसफुल और वो पेज हमें मिल चुका है। मैं वन मोर टाइम बैक जाता हूँ, मैं अब अब किसी पे भी क्लिक करूंगा तो मुझे वो पेज आ रहा है। अब मुझे ये चाहिए कि सप, सपोज अगर मैं ये फोर्थ वाला ये जो मेरा रो है इस पे अगर मैं कर रहा हूँ क्लिक, तो ये डेटा प्रीफिल्ड उस पे आप इधर पे आ जाना चाहिए, क्योंकि मुझे अपडेट करना है। एंड मैं बिल्कुल नहीं चाहता कि एम्प्टी दिखाऊं ताकि मुझे ये याद ही ना रहे कि मैंने फिल क्या किया था यहाँ पे, ठीक है। तो वो कैसे कर सकते हैं, देखिए गाइस, वो बहुत सिंपल है। तो देखिए गाइस, ये जो मेरा पार्ट है, ठीक है, यहाँ पे मैं चलता हूँ और ये जो भी लिखा हुआ है ना मैंने, इसको तो पहले मैं कॉपी कर लेता हूँ इस तरीके से कंप्लीटली, यहाँ से हटाता हूँ, ठीक है। जहाँ पे ये रो खत्म हो रहा है वहां पे मैं इस तरीके से इसको कर देता हूँ पेस्ट कंप्लीटली पूरा का पूरा। इसको थोड़ा सा मैं अलाइनमेंट दे देता हूँ इस तरीके से, परफेक्ट, ठीक है। तो इतना हो चुका है, कंट्रोल एस सेव। अब देखिए अभी मुझे क्या करना है कि यहाँ पे हम कुछ दे नहीं रहे, बेसिकली वैल्यू अभी फिलहाल हमारा क्या है, एम्प्टी है। तो वहां पे मुझे ये वैल्यू फेच करवाने हैं, आई मीन जो भी Database पे यूजर ने जिस पे भी क्लिक किया, समझ रहे हो, यूजर ने जिस पे भी किया क्लिक, उसका डेटा मुझे अब यहाँ पे शो करवाना है। तो वो कैसे होगा, बहुत सिंपल है। इसको फिलहाल एज इट इज ही रहने दो, यहाँ पे आओ, ठीक है। और ये जो है ये ऑलरेडी मैंने आपको बता चुका है इंसर्ट जब हम देख रहे थे। तो यहाँ पे गाइस मुझे अब एक और क्वेरी लिखना पड़ेगा, लेकिन उससे पहले हमें ये तो पता चले कि यूजर किस आईडी को क्लिक कर रहा है। मतलब इस पे अगर क्लिक कर रहा है तो मुझे कैसे पता चलेगा कि ये आईडी नंबर फोर्थ है और मुझे इसी का ही डेटा देना है। तो उसके लिए गाइस मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे देखिए अगर मैं इस पे चलता हूँ इस तरीके से, ठीक है, ये मेरा प्लेलिस्ट का सेटिंग है। आप अगर ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे देखो क्या लिखा है, इसको मैं करता हूँ कॉपी, ब्राउजर पे आता हूँ, यहाँ पे पेस्ट करके दिखाता हूँ। तो ध्यान से देखिएगा इस यहाँ पे क्या लिखा है, youtube dot com forward slash playlist, वो मेरा पेज है। लेकिन उसके बाद एक क्वेश्चन मार्क है एंड देन एक वेरिएबल का नाम है, फिर इक्वल टू जो भी उसकी वैल्यू वो हमें वहां पे दिखाई दे रहा है। तो कुछ वही काम हमें अब करना पड़ेगा। तो डिस्प्ले वाले पे मैं वापस चलता हूं, अपडेट डॉट PHP तक ही नहीं लिखना है, अगेन एक क्वेश्चन मार्क, कोई भी एक वेरिएबल का नाम मैं आईडी दे देता हूं, आप कुछ भी दे सकते हो, इक्वल टू। अब यहाँ पे गाइस आप क्या करना है, देखिए यहाँ पे बेसिकली मुझे इस आ, ये हम जो भी कर रहे हैं, एको जो कर रहे हैं, ये आईडी आपको दिखाई दे रहा है, इसको मैं करता हूँ कॉपी सिंपल, और यहाँ पे मैं इक्वल टू के बाद उसको कर देता हूँ पेस्ट। दिस इज इट, इतना सिंपल था गाइस। अब मुझे इससे होगा ये कि यूजर किस आईडी को क्लिक कर रहा है मुझे वो पता चल जाएगा। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, अपडेट पे चलता हूँ, ये आपको पता चल गया मैंने वो क्यों किया, ठीक है। यहाँ पे मैं जाता हूँ, अभी अगर उसको मुझे फेच करना है तो मैं क्या करता हूँ, एक वेरिएबल बना लेता हूँ आईडी नाम का, सिंपली यहाँ पे dollar underscore guys, this time मैं गेट यूज करने वाला हूं, तो आईडी इस तरीके से लिख लेता हूं, ठीक है।
सो इसको कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ। यहाँ पे काम करता हूँ I D S लिख देता हूँ क्योंकि ऑलरेडी I D miss, कहीं मिसमैच ना हो जाए, ठीक है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, एज इट इज रखता हूँ, मैं अपने ब्राउजर पे चलता हूँ। यहाँ पे ध्यान से देखो आप, ठीक है। इसको एक बार मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ, ठीक है। आपको अब एक चीज नोटिस करना है, जैसे इस पे मैं करूंगा होवर एंड बूम गाइस, आपको इस जगह पे नीचे देखना है, ये मेरा जो कर्सर दिखाई दे रहा है यहाँ पे आप नीचे देखिए दिखाई दे रहा है ID equal to four, ID equal to five, ID equal to seven and ID equal to two. This is it. मुझे यही तो चाहिए था बस। अब इस आईडी की मदद से देखो मैं क्या करता हूँ। सिंपली अब मुझे कुछ नहीं करना, सिंपल से एक सिलेक्ट क्वेरी कॉल करना। तो शो क्वेरी लिख देता हूँ सिंपली इस तरीके से, ठीक है। अब तो बहुत सिंपल ही ऑलरेडी हमने सेलेक्ट वाले में ऑलरेडी पढ़ा था, सेलेक्ट, ठीक है, स्टार फ्रॉम हमारा जो टेबल का नाम है, और हमारा टेबल का क्या नाम है गाइस आप देख सकते हो यहाँ पे, that is your job registration, ठीक है। तो यहाँ पे मैं चलता हूं जॉब रजिस्ट्रेशन, इस तरीके से जॉब रजिस्ट्रेशन वेयर, अब मुझे सिर्फ वही डेटा दिखाना है, वेयर आईडी, हमारा जो एक्चुअल टेबल का जो आईडी है must be equal to dollar I D S, simple, इतना इजी। इसको मैं चाहे तो इस तरीके से थोड़ा और अच्छा दिखा सकता हूँ इसको, परफेक्ट, इतना हो चुका गाइस। अब देखो यहाँ पे सिंपली डॉलर, अब इसको एक्चुअल में इंप्लीमेंट करने के लिए सो डेटा लिख देता हूं मैं equal to my S Q L I underscore query आपको लिखना है इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पे इस तरीके से आपको पैरेंथेसिस के अंदर डॉलर कॉन, जो कि हमारा actual connection dot P H P का एक देखिए वेरिएबल है, दिखाता हूँ। डॉलर कॉन के अंदर सब कुछ सर्वर से हमने कनेक्ट कर लिया, यूजर नेम, पासवर्ड एंड हमारा Database. यहाँ पे डॉलर कॉन एंड then ये वाला जो मेरी क्वेरी है इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ इस तरीके से। दिस इज इट, हमारा काम कंप्लीट हो चुका है। एंड मैंने आपको बताया था, आ, हमने ये देखा था कि थर्ड सॉरी फोर्थ वीडियो में आप जब सिलेक्ट करके कॉल करते हो ना तो वो एरे फॉर्मेट में आता है, राइट। तो वो एरे फॉर्मेट को दिखाने के लिए मैं क्या लिखता हूँ, इस तरीके से <laughs> एरे डेटा एक वेरिएबल बना लेता हूँ, माई एस क्यू एल आई, ठीक है गाइस, अंडरस्कोर आपको सिंपली फेच, क्योंकि हमें क्या करना है, फेच ही करना है ना। देन अंडरस्कोर फिर आप लिख सकते हो एरे, एरे भी लिख सकते हो, एसोसिएटिव भी लिख सकते हो, बेसिकली एरे कॉम्बिनेशन है बेसिकली दोनों का, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने लिखा यहाँ पे सिंपली गाइस, अब मुझे ये वाला जो शो डेटा है ना, सिर्फ इसको मुझे पास करना है, कॉपी करता हूँ और यहाँ पे मैं इस तरीके से पास कर देता हूँ, दिस इज इट। तो अब ये जो मेरा ए आर आर डेटा करके ये जो मेरा वेरिएबल है ना, बेसिकली इसके अंदर मेरे सारे डेटा आ चुके हैं। इससे पहले जो मेरा सिलेक्ट वाला वीडियो था जिसमें मैंने आपको दिखाया कि किस तरीके से आप ये टेबल बना रहे हो, उसमें मैंने आपको दिखाया ना सिंपली टेबल में डेटा फिल करा के, ये सेम वही क्वेरी है, ठीक है। अगर आपको फिर भी डाउट लग रहा तो गाइस आप ये सिलेक्ट वाला वीडियो देखिए, इससे मेरा प्रीवियस वाला, ठीक है। हालांकि इसमें इतना कुछ डिफिकल्टी था भी नहीं। तो अब मुझे सिंपली इसको करना है कॉपी, यहाँ पे मैं चलता हूँ, एक सेकंड नीचे आता हूँ, ऑलराइट। ये जितने भी मेरे वैल्यूज दिखाई दे रहे गाइस आपको, ये जितने भी मेरे वैल्यूज दिखाई दे रहे वहां पे सिंपली मुझे उसको पेस्ट करना है। तो मैं ऑलरेडी डिस्प्ले वाले पे चलता हूँ, यहाँ पे मैं जाता हूँ, आप देख सकते हो मैंने कर रखा है यहाँ पे, इसको मैं करता हूँ कॉपी, हालांकि आईडी नहीं चाहिए मुझे, ये नेम को मैं करता हूँ कॉपी, यहाँ पे आके इसको मैं यहाँ पे कर देता हूँ पेस्ट, बेसिकली यूजर का नाम जो भी है। All right, perfect. So guys इसको मैं कंट्रोल एस सेव करता हूँ सिंपल, और सबसे पहले एक बार पहला ये देख लेते हैं नाम आता है या नहीं, ठीक है। इसको मैं रिफ्रेश कर देता हूँ और यहाँ पे लेट से ये मैं सेकंड आईडी को अगर करूँ क्लिक एंड बूम गाइस आप देख सकते हो ऑल राइट एक अनडिफाइंड, uh, वेरिएबल्स, अनडिफाइंड क्यों आ रहा है। ऑल राइट, एक चीज आपको देखना है कि ये जो हमारा, uh, एक्चुअल, uh, वेरिएबल है that is A R R data, और यहाँ पे मैंने क्या पास किया हुआ है गाइस, आप देख सकते हो डॉलर रेस, वो बेसिकली हमने इससे प्रीवियस वाले में किया था, तो अभी मुझे वो नहीं करना है, मुझे मेरा एक्चुअल वाला जो आईडी है उसका डेटा पास करना, उसकी वेरिएबल पास करनी, उसके अंदर जो भी नाम है वो मुझे चाहिए। सो कंट्रोल एस सेव करता हूँ, यहाँ पे अगर आप मैं करता हूँ इसको रिफ्रेश एंड गाइस आप देख सकते हो कि मुझे मेरा ये फील्ड ऑटोमेटिक फिल करके आ रहा है। अब बस वही से मुझे इन सभी पे अप्लाई करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ, मैं क्या करता हूँ इसको भी करता हूँ डिग्री इस तरीके से कॉपी, यहाँ पे चलता हूँ इस वैल्यू पे कर देता हूँ पेस्ट, यहाँ पे भी कर देता हूँ पेस्ट, ये यहाँ पे जो मेरा वैल्यू है यहाँ पे भी मैं इस तरीके से कर देता हूँ इसको पेस्ट, यहाँ पे जो मेरा वैल्यू है यहाँ पे भी कर देता हूँ पेस्ट, इस वाली जो मेरी वैल्यू है यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे भी मैं कर देता हूँ पेस्ट। ऑलराइट गाइस, तो अभी मैं क्या करता हूँ खाली इनका नाम चेंज कर देता हूँ। सो गाइस ऑलरेडी इतना कुछ हो चुका है, खाली मुझे अब यहाँ पे नाम चेंज करना है। सपोज यहाँ पे ये मोबाइल के लिए मैं लिख देता हूँ मोबाइल, स्पेलिंग एकदम परफेक्ट लिखना है, यहाँ पे इस तरीके से, अ, लिख देता हूँ गाइस इसको मैं, अ, रिफर, ठीक है। यहाँ पे चलता हूँ, हटाता हूँ और देन नीचे आता हूँ, ये डिग्री एकदम सही है, यहाँ पे मुझे लिखना पड़ेगा ईमेल इस तरीके से, एंड लास्ट में we have a job post. So guys आप देख सकते हो मैंने सभी के जो फील्ड्स थे उसके इक्विवेलेंट मैंने उसका, अ, टेबल का नाम लिख दिया, लेकिन अभी भी एक चीज है दैट इज ये जो मेरा डॉलर रेस है उसको मुझे चेंज करना है, ठीक है। इसको मैं करता हूँ कॉपी, जितने भी मेरे डॉलर रेस है उसको मैं कंट्रोल डी, एक second, control D, control D, control D, control D किया एंड एक ही बार में मैं सबको कर देता हूँ change. This is it. Control S save करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ एंड बूम गाइस आप देख सकते हो मेरे सभी के सभी फील्ड ऑटोमेटिक आ चुका है। वन मोर टाइम देखो यहाँ पे मैं चलता हूँ, ठीक है, इसको मैं कर देता हूँ बैक, एक सेकेंड, यहाँ पे ऊपर मैं जाता हूँ, यहाँ पे मैं कर देता हूँ डिस्प्ले डॉट पी एच पी, ठीक है। अभी मैं क्या करता हूँ, लेट से ये मैं फोर्थ वाले पे क्लिक कर रहा हूँ, आप देख सकते हो फोर्थ एंड बूम गाइस आप देख सकते हो राम सीता था, राम सीता ऑटोमेटिक सब कुछ आ चुका है। अभी मुझे क्या करना है कि अब वापस यहाँ पे मैं कुछ भी चेंज करूँ इस तरीके से, ठीक है। सिंपली गाइस अगर इस तरीके से मैं कुछ भी नंबर लिख के मैं वापस इधर रजिस्टर पे क्लिक करूँ ना तो वो अपडेट हो जाना चाहिए, ठीक है। फिलहाल अभी मैं रजिस्टर का नाम चेंज कर देता हूँ एंड यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इस तरीके से अपडेट, सिंपल इस तरीके से गाइस मैं क्या कर देता हूँ यहाँ पे लिख देता हूँ अपडेट, कंट्रोल एस सेव। तो अब ये हमारा क्या हो जाएगा, अपडेट हो जाएगा, ठीक है। अब इससे हमें ये पता चलेगा कि हमें करना है अपडेट। तो आप देख सकते हो यहाँ पे अपडेट आ चुका है। बस मुझे इतना ही करना है कि मैं वापस एक काम करता हूँ, यहाँ पे जाता हूँ, और यहाँ पे मैं डिस्प्ले वाला पेज को ओपन करता हूँ, ठीक है। तो गाइस मुझे इतना ही चाहिए कि अगर मुझे ये राम सीता को करना हो अपडेट, तो इस पर मैं अगर क्लिक करूँ तो वो जो भी डेटा यहाँ पे मिले, उसके बाद यहाँ पे मेरे को जो चेंज करना हो मैं चेंज करके सिंपली अपडेट पे क्लिक करूँ तो वो अपडेट मेरे Database पे हो जाना चाहिए। बस सिंपल मुझे अब इतना चाहिए। तो उसके लिए क्या करना है, देखिए ऑलरेडी हमारे पास इंसर्ट की क्वेरी है, ठीक है, वही इंसर्ट का क्वेरी ही हम यूज करना है, लेकिन इंस्टेड ऑफ इंसर्ट हम करेंगे उस पर अपडेट, ठीक है। तो देखो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे आता हूँ, अभी एज इट इज उसको रेफरेंस के लिए मैं रखा हुआ हूँ। यहाँ पे मैं सिंपली लिख देता हूँ डॉलर क्वेरी इक्वल टू, ठीक है, इस तरीके से मैं डॉलर क्वेरी इक्वल टू लिख देता हूँ। यहाँ पे अगर मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था कि अगर आपको नहीं मालूम कि हम अपडेट कैसे कर सकते हो, तो आपको सिंपली एसक्यूएल पे जब आओगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो अपडेट, आप देख सकते हो अपडेट एंड देन टेबल का नाम, देन सेट, फिर जो आईडी वैल्यू, आईडी वैल्यू बस करते रहना सिंपल। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ, देखिएगा इस अपडेट ये लिखना ही पड़ेगा एंड देन आपको लिखना पड़ेगा टेबल का नाम, जॉब रजिस्ट्रेशन, उसके बाद you have to write set, ये आपको लिखना ही पड़ेगा, फिर ID equal to dollar ID. And आपको गाइस इतना याद रखना कि ये जो आईडी है वो इंटीजर है, तो अगर आप कॉमा नहीं दोगे तो चलेगा, लेकिन अभी जो दूसरा जो मैं फील्ड लिखने जा रहा हूँ बेसिकली मेरा एक्चुअल में फील्ड है, जो मेरा यहाँ पे ब्राउजर पे चलता हूँ, कंट्रोल एस सेव, ठीक है, यहाँ पे ये जो मेरा फील्ड है ना नेम, तो वो ये है लेफ्ट साइड में, और राइट साइड में गाइस आपको वो वैल्यू देनी है जो हमने ऑलरेडी फेच किया हुआ है कि यूजर जब भी, समझ रहे हो, यूजर जब भी अपडेट पे करे क्लिक, तो उस समय जो भी वैल्यू यहाँ पे यूजर फिल कर रहा है, हमने उसको डॉलर अंडरस्कोर पोस्ट इस तरीके से यूजर, और ये यूजर कहाँ से मिला गाइस हमें, हमारा जो ये इनपुट फील्ड है यूजर नेम का, वहां पे जो ये नेम एट्रीब्यूट है वहां पे मैंने लिख रखा है यूजर। तो जब भी यूजर फिल करेगा, अपडेट पे करेगा क्लिक, उसके बाद ही जो जो यूजर ने लिखा है हम उसको यहाँ पे कर रहे हैं फेच। ये मैंने आपको इंसर्ट में पहले ही बता दिया था गाइस, इसलिए मैं वीडियो और लंबा हो जाएगा बोल के मैं आपको नहीं बता रहा हूं। अगर आपको फिर भी डाउट आ रहा है तो इंसर्ट वाला वीडियो आप ये देख लीजिए, यहाँ पे आप देख सकते हो how to insert data वाला, ठीक है। ऑलराइट, इतना आपको पता चला है कि नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो डॉलर नेम, उसी तरीके से डिग्री को मैंने डिग्री पे, मोबाइल को मोबाइल, ईमेल को ईमेल और रिफर को रिफर एंड जॉब प्रोफाइल को जॉब प्रोफाइल करके रखा हुआ है, ठीक है। ऑलराइट, इतना हो चुका है गाइस। अभी देखिए मैं क्या करता हूँ, सिंपली यहाँ पे चलता हूँ। ऑलराइट, यहाँ पे नेम के बदले ये डॉलर नेम को मैं कर दे रहा हूँ पास, इसको इस तरीके से कॉपी करता हूँ, यहाँ पे कर दिया मैंने पेस्ट, लेकिन आपको यहाँ पे सिंगल कोट देना पड़ेगा क्योंकि वो एक स्ट्रिंग है, ठीक है। स्पेस देता हूँ यहाँ पे, फिर एक कॉमा दे देता हूँ मैं। उसी तरीके से गाइस उसके बाद अब मुझे क्या करना है, सिंपली अब मुझे डिग्री यूज करना है। डिग्री लिखा इक्वल टू अगेन यहाँ पे डॉलर डिग्री जो मैंने दे रखा है। तो गाइस एक काम करता हूँ, इसको मैं लिख लेता हूँ और मैं आपको बताता हूँ फिर देखिए। सो गाइस आप देख सकते हो मैंने मोबाइल के लिए मोबाइल, ईमेल का ईमेल और रिफर का रिफर, जॉब प्रोफाइल का जॉब प्रोफाइल लिख लिया, लेकिन एक प्रॉब्लम है, जब मैं अपडेट कर रहा हूँ हमारा टेबल जो कि है जॉब रजिस्ट्रेशन, और उसमें हम सेट भी कर रहे हैं कि यूजर जो भी यहाँ पे वैल्यू लिख रहा है उसको मैंने सेट कर दिया प्रॉपरली, लेकिन अब ये इस टेबल में एक प्रॉब्लम ये है कि हमारा ये जो टेबल है हमारे ये जो टेबल में बहुत सारे रोज है, तो अब किस रो की वैल्यू थी वो, वो तो हमें नहीं आइडिया ना। तो उसके लिए हमने क्या किया गाइस, ऑलरेडी ये जो ऊपर हमने गेट को फेच किया था, वापस सबमिट बटन पे जब यूजर करेगा क्लिक तो वापस से उसको मैं यहाँ पे फेच कर रहा हूँ और ऑलरेडी मैंने ऊपर आईडीएस लिख रखा है तो आईडी अपडेट लिख देता हूँ इस तरीके से सिंपल, ठीक है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ। अब इस आईडी को मैं कर लेता हूँ कॉपी, यहाँ पे आता हूँ और एक सिंपल सा कंडीशन दूंगा वेयर क्लॉज, जहां पे वेयर हमारा जो टेबल का आईडी है, हमारा ये जो टेबल का आईडी है को मुझे मैच कराना है इससे जो अभी जस्ट मैंने कॉपी किया था इस इस तरीके से, दिस इज इट। तो अब इससे होगा ये कि जो भी आईडी हम पास कर रहे हैं, ठीक है, वो सबसे पहले तो चेक होगा कि इस टेबल में वो किस आईडी से मैच हो रहा है और जिस भी आईडी से मैच हो गया उस रो का पूरा फील्ड को वो चेंज कर देगा जो भी हम यहाँ पे मेंशन करा रहे हैं उससे। तो अभी इंसर्ट क्वेरी को मैं कर देता हूँ कमेंट आउट, तो कमेंट आउट कर दिया इसको मैंने सिंपल, ठीक है। अब ये जो डॉलर क्वेरी है इसको मैं करता हूँ कॉपी और यहाँ पे इंसर्ट क्वेरी के बदले डॉलर क्वेरी जो मैंने अपडेट के लिए लिखा था उसको मैं कर देता हूँ पेस्ट, कंट्रोल एस सेव करता हूँ and this is it guys. बस इतना ही करना था और कुछ नहीं, बाकी ऑलरेडी ये सब हमने इंसर्ट में देख लिया था कि ये जो मैंने लिखा है, ठीक है, एक सेकंड डबल हो गया यहाँ पे, दिस इज इट, इतना ही करना है। और ये जो, अ, अलर्ट आ रहा है बेसिकली यही है, डेटा इंसर्टेड के बदले मैं लिख देता हूँ data updated properly, data not updated यहाँ पे लिख देता हूँ मैं सिंपल इस तरीके से, ठीक है। इस तरीके से मैंने लिख दिया, कंट्रोल एस सेव करता हूँ एंड आई रियली होप आपको पता चल गया होगा क्योंकि ये सब हमने ऑलरेडी इंसर्ट में देख लिया था और ये जो सिलेक्ट है ये हमने सिलेक्ट प्रीवियस वीडियो में देखा। तो बेसिकली दोनों का कॉम्बिनेशन है और बस हमने नया ये देखा कि हम अपडेट कैसे कर सकते हैं और यूजर जिस पे भी क्लिक कर रहा है उसको ऑटोमेटिक फील्ड कैसे करा सकते हैं। सो गाइस इतना कंप्लीट हो चुका है कि नहीं, हमने अपडेट भी सेट कर दिया। मैं कंट्रोल एस सेव करता हूँ सिंपल इस तरीके से। मैं क्या करता हूँ यहाँ पे सिंपली लेट से ये राम सीता को मैं करता हूँ इस तरीके से अपडेट पे क्लिक, कनेक्शन सक्सेसफुल एंड आप देख सकते हैं कि ऑलरेडी वो जो एक्चुअल फील्ड है वो हमें यहाँ पे मिल चुका है। अभी मैं राम सीता को सिंपली इस तरीके से कर देता हूँ रामायण, ठीक है, रामायण कर देता हूँ, ऑल राइट। अब मैं क्या करता हूँ, अपडेट पे click and connection successful, data not updated and उसका रीजन देखते क्या हो सकता है, ठीक है। तो गाइस अगर हम यहाँ पे चलते हैं, डेटा नॉट, नॉट अपडेटेड और कोई एरर भी नहीं दे रहा बेसिकली ये <laughs> तो एरर तो हम पता लगा सकते हैं, लेकिन सिंपल सा यही है, नेम, यूजर, डिग्री, डिग्री, आप बस ये चेक करते रहो, email, email, refer, refer, job profile, job profile एकदम सही है, और degree, refer, mobile, name, email, job और, और ऑल राइट गाइस यहाँ पे एरर हो सकता है। जॉब प्रोफाइल पे मैं एक्चुअली यहाँ पे चलता हूँ एंड आप देख सकते हो बेसिकली उसका नाम है जॉब पोस्ट, ना कि profile. So job P O S T इस तरीके से लिख देता हूँ, परफेक्ट। जॉब पोस्ट पे मेरा जॉब प्रोफाइल में यूजर जो भी लिख रहा है, बेसिकली यूजर यहाँ पे जो भी लिख रहा है एंड आप देख सकते हो दो दो बार आ चुका है यहाँ पे, तो वो उसके कारण एरर आ रहा है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ यहाँ पे मैं, ठीक है।
ऑलराइट, तो पेज रिफ्रेश हो चुका है। अभी मैं यहाँ पे वापस जाके मैं इस तरीके से लिख देता हूँ रामायण एंड साथ ही साथ ये मोबाइल नंबर भी मैं चेंज कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो मैंने मोबाइल नंबर एंड ये नाम को कर दिया है चेंज। अब मैं क्या करता हूँ, अपडेट पे करता हूँ click, connection successful. So guys हमने अपडेट कर लिया है, Database पे चेक करते हैं एंड ऑलराइट गाइस आप देख सकते हो कि यहाँ पे ऑलरेडी देखिए रामायण पे मोबाइल नंबर भी अपडेट हो चुका है एंड ये भी अपडेट हो गया है, ठीक है। तो एक काम करते हैं, वन मोर टाइम गाइस मैं यहाँ पे चलता हूँ, डिस्प्ले पे जाता हूँ, डिस्प्ले डॉट पी एच पी पे। अभी मैं क्या करता हूँ, तो गाइस अब मैं क्या करता हूँ, ये जो सेवेंथ आईडी है यहाँ पे जो थापा टेक्निकल लिखा है जिसका ये टी है उसको मैं कैपिटल करने के लिए इस पे मैं जाता हूँ, क्लिक कर देता हूँ। तो पेज ओपन हो गया गाइस। यहाँ पे ये जो टेक्निकल लिखा है यहाँ पे इसको मैं कैपिटल टी कर देता हूँ, सिंपली इस तरीके से जाता हूँ और यहाँ पे कर देता हूँ टैकी, ठीक है, और इस पे मैं करता हूँ अपडेट। तो ये connection successful, data updated properly and फिलहाल अभी भी वो पहले वाला ही आएगा, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ पे मैं जाता हूँ और रिफ्रेश करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो बूम गाइस, देखिए यहाँ पे देख सकते हो थापा टैकी। तो गाइस ये हमारा अपडेट का एकदम कंप्लीट हो चुका जो हमें चाहिए था। अब यूजर जब भी चाहे तो किसी भी फील्ड को कर सकता है अपडेट। सो गाइस आज इस वीडियो के लिए इतना ही। एंड हम एंड अब लास्ट वीडियो में हम ये देखेंगे कि डिलीट ऑपरेशन हम कैसे कर सकते हैं। गाइस बताना चाहूंगा कि वीडियो कंप्लीट होने के बाद आई जस्ट रियलाइज कि जब मैं वीडियो को चेक कर रहा था यू नो एडिटिंग के समय, आई रियलाइज कि वीडियो के बीच में हमने देखा बार बार वेब डेवलपर दो बार आ रहा है यहाँ पे। एक्चुअल में सिर्फ एक बार आना चाहिए लेकिन दो बार आ रहा है। एंड I know आप में से बहुत लोग सोच रही है दो बार किस लिए आ रहा है, तो मैं बताना चाहूंगा गाइस वीडियो एकदम परफेक्ट है, कोड एकदम परफेक्ट है। हमने बस एक छोटी सी यू नो मिस्टेक भी नहीं हो, हमने क्या किया यहाँ पे आप देख सकते हो जब मैं एक्चुअल में हम वैल्यू सेट कर रहे थे तो मैं तो बेसिकली वो वैल्यू कर रहा हूँ ना अपडेट में कि जो भी Database पे लिखा है, जो भी हमारे Database पे लिखा हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हो Database पे वेब डेवलपर, मैंने तो उसको ऑलरेडी फेच कर ही लिया था। लेकिन साथ ही साथ मैंने बाय डिफॉल्ट वेब डेवलपर, अगर आपको याद होगा इससे प्रीवियसली जो मेरा इंसर्ट वाला वीडियो है मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए इंडेक्स वाले पेज पे अगर मैं आपको दिखाऊं तो वैल्यू वेब डेवलपर मैंने बाय डिफॉल्ट दे रखा था, तो वहां पे एक वेब डेवलपर पहले से ही है। और इस अपडेट वाले वीडियो में भी मैंने आपको दिखाया कि आप Database में जो वैल्यू है उसको कैसे फेच कर सकते हो। तो बेसिकली Database का ये जो वेब डेवलपर है वो तो फेच हो रहा है, साथ ही साथ वेब डेवलपर जो बाय डिफॉल्ट हमने लिखा था वो भी हमें दिखाई दे रहा है। तो उसके कारण गाइस ये हमारा Database का वेब डेवलपर और जो हम बाय डिफॉल्ट दे रहे हैं वो वाला वेब डेवलपर है। तो बिल्कुल कोई टेंशन नहीं, बस इसको आपको डिलीट कर देना है। हमें सिर्फ वही डेटा चाहिए जो हमें बैकएंड से मिल रहा है, आई मीन हमारे Database से हमें मिल रहा है। तो इसको मैं कंट्रोल एस सेव कर देता हूं, ठीक है, क्योंकि मैं बिल्कुल नहीं चाहता कि आप लोगों को बिल्कुल भी कोई परेशानी या डाउट हो, ठीक है। तो गाइस यही एक मैंने नोटिस किया कि बार बार वीडियो में मैंने देखा कि दो बार वेब डेवलपर आ रहा है, तो इसको मैं वापस से रिफ्रेश कर देता हूँ, कंटिन्यू करता हूँ, तो आप देखोगे guys connection successful updated and this time it's perfectly web developer, ठीक है। मैं वन मोर टाइम आपको दिखाता हूँ गाइस, क्योंकि मैं एकदम क्लियर कर देना चाहता हूँ। यहाँ पे मैं जाता हूँ अगेन डिस्प्ले पे, ठीक है। उस समय क्या होता है कि इस पेज पे मैं अगर किसी को भी क्लिक करूँ ना, है कि नहीं, क्योंकि उसमें तो बाय डिफॉल्ट वेब डेवलपर हमने पहले से लिख रखा था, और हमारे और Database पे भी पहले से ही वेब डेवलपर है, तो दो दो हमें वेब डेवलपर वेब डेवलपर आ रहे थे। लेकिन अभी मैंने अभी आपको दिखाया हमारा जो इनपुट फील्ड है इंसर्ट वाले में नहीं, इंडेक्स वाले पे नहीं, सिर्फ अपडेट वाले वीडियो पे जो हमने अपडेट्स डॉट पी एच पी वहां से मैंने वेब डेवलपर को मैंने डिलीट कर दिया है, ठीक है। अभी यहाँ पे अगर मैं अब किसी को भी सिलेक्ट करूँ, लेट से मैं ये फिफ्थ नंबर पे सिलेक्ट करता हूँ एंड अपडेट पे मैं करता हूँ क्लिक एंड अब देख सकते हो connection successful, boom, web developer perfectly आ गया है। वन मोर टाइम मैं बैक जाता हूँ, ओके पे क्लिक करता हूँ। लेट्स से गाइस मैं ये विनोद बहादुर थापा पे क्लिक करता हूँ फर्स्ट, सेकंड नंबर इंडेक्स पे कनेक्शन सक्सेसफुल परफेक्ट एंड ये जो नंबर है इसको मैं चेंज करके दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हो गाइस मैंने नंबर भी चेंज कर दिया, ये दिखाने के लिए कि वेब डेवलपर का जो एक प्रॉब्लम दो दो बार रिपीट हो रहा था वो एकदम क्लियर हो चुका है। बाकी सब कोड एकदम परफेक्ट है, आप देख सकते हो connection successful, data updated properly perfect. ये तो एज इट इज रहेगा क्योंकि ऑलरेडी वो Database पे अब तक सेट नहीं हुआ है। लेकिन मैं जैसे ही यहाँ पे अपडेट करता हूँ आप देख सकते हो Vinod Bahadur Thapa and and boom guys, आप देख सकते हो ये देखिए नाइन एट डबल सेवन, देखिए अभी जैसे टू टू था अब ये नाइन एट डबल सेवन हो चुका है। आपको ध्यान देना है कि मैं वापस जब इस पे आऊंगा, ठीक है, कनेक्शन सक्सेसफुल, ये देखिए आपका data update हो चुका है। So this is it and I really hope guys आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। और मोस्टली आप में से बहुतों को ये डाउट आ रहा होगा कि वेब डेवलपर दो बार क्यों आ रहा, तो बस इतना ही था कि वो दो बार मैंने बेसिकली हम फेच भी कर रहे हैं और मैंने बाय डिफॉल्ट वेब डेवलपर लिखा हुआ था एंड बाकी सब कोड एकदम परफेक्ट है। So I really hope guys आपको आज का वीडियो पसंद आएगा एंड मैं बताना चाहूंगा ऑलरेडी मैंने इसका list I mean playlist create करके रख चुका है, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन पे आपको प्रोवाइड करा दूंगा। आपको जब भी फ्री टाइम मिले जरूर देखिए। एंड मैं बताना चाहूंगा कि अभी तक आपने अगर मेरा चैनल थापा टेक्निकल को सब्सक्राइब नहीं किया सो गाइस प्लीज कर लीजिएगा और राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देगा, उसको भी हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप कोई भी ऑसम वीडियोस को मिस ना करो। एंड कुछ भी डाउट हो तो बेफिक्र होकर नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपकी जरूर हेल्प करूंगा। So till then guys, thank you so much, take care.